हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम and welcome back to your very own Patel's kitchen. मैं हूं मुबीना पटेल और आज के वीडियो में बनाते हैं bread crumbs. तो फ्रेंड्स, ये मार्केट में बहुत इजीली अवेलेबल होते हैं, बहुत आसानी से आपको मिल जाते हैं, लेकिन आज इसे घर पर बनाते हैं तो आने वाले रमज़ान में ये आपको बहुत यूज़फुल होंगे। तो वीडियो को सेव करके ज़रूर रखना। तो यहाँ पर मैंने दो पैकेट ब्रेड के ले लिए थे और मैं कॉर्नर्स निकाल रही हूँ। आप चाहे तो कॉर्नर्स के साथ भी रख सकते हो, लेकिन आ, हम market style panko bread crumbs बना रहे हैं तो कॉर्नर्स निकाल लेने हैं। मैं इन्हें भी डिस्कार्ड नहीं करूँगी, आप वीडियो एंड तक ज़रूर देखना। तो मैं इस तरीके से कॉर्नर्स को अलग कर देती हूँ और जो साइड के मोटे ब्रेड है उन्हें भी मैं अलग रख देती हूँ। अब मैंने अपना फूड प्रोसेसर ले लिया है, आप कोई भी चॉपर या ग्राइंडर यूज़ कर सकते हो। मैं इसके अंदर जो वाइट ब्रेड है, मतलब कॉर्नर्स निकाले हुए हैं, वो वाइट ब्रेड को ग्राइंड कर लूँगी इस तरीके से। और जब तक इसके अच्छी कंसिस्टेंसी के bread crumbs नहीं हो जाते तब तक ग्राइंड कर लूँगी। तो इस तरीके से मैंने दोनों पैकेट के कर लिए हैं। ये दूसरा बैच था और ये मैंने जो कॉर्नर्स और मोटे ब्रेड साइड में रखे थे वो है। तो मैं क्या करूँगी कि ये कॉर्नर्स वाले जो ब्रेड है और जो मोटे ब्रेड है उनको मैं क्या करूँगी कि फूड कलर ऐड कर दूँगी। मैं यहाँ पर ऑरेंज फूड कलर यूज़ कर रही हूँ, अच्छा खूबसूरत कलर इसके अंदर आ जाएगा। आप ग्रीन कलर भी रख सकते हो क्योंकि आजकल पालक के कबाब वगैरह के लिए वो यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पर मैंने क्या किया है कि एक वोक ले लिया है और मैं ये bread crumbs को अच्छे से रोस्ट कर रही हूँ। आप चाहे तो इसे धूप में सुखा सकते हो या फिर फ़ैन के नीचे 24 घंटे तक रख सकते हो, इससे ये क्रिस्पी हो जाएंगे। मैं यहाँ पर सिंपल इसे एक वोक में अच्छे से रोस्ट कर रही हूँ। तो आठ से दस मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर आप इसे इस तरीके से रोस्ट कर लीजिए। तो मैं दोनों को इस तरीके से कर लूँगी। तो फ्रेंड्स ध्यान रहे, फ्लेम को हाई नहीं करना है, नहीं तो ये जल जाएंगे। और फ्लेम को इतना लो भी नहीं रखना है कि ये जल्दी क्रिस्पी ही ना हो। तो इस तरीके से चलाते रहिए, मीडियम फ्लेम रखिए और इसे कंटिन्यूस चलाते रहिए जब तक ये अच्छे से क्रिस्पी ना हो। तो फ्रेंड्स इस तरीके से करने से आप इसे लंबे समय तक स्टोर करके रख सकते हो और आप जब चाहे यूज़ कर सकते हो। आप ऑरेंज की जगह ग्रीन फूड कलर भी यूज़ करोगे तो चलेगा, क्योंकि आजकल पालक के कबाब बड़े ट्रेंड में चल रहे हैं, तो इसमें आप यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पर ये देखो कंप्लीट ठंडे हो गए हैं bread crumbs और इस तरीके से रेडी है। अब मैं इसे एयरटाइट कंटेनर में पैक कर लूँगी। आप चाहे तो जिप लॉक बैग भी यूज़ कर सकते हो। और ये देखो, तो बस आप लोग भी ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट करके बताना कि आपको मेरी ये मेथड कैसी लगी। दुआओं में ज़रूर याद रखना। So that's it for today. Thank you. अल्लाह हाफिज़।